Hello everyone, welcome to Mission Gurukul. Mission Gurukul के daily current affairs session में आपका स्वागत है। आज का हमारा फोकस फोर जून के न्यूज़ पे रहेगा। ये सेशन कल शेड्यूल था, यानी कल शाम में हम इस सेशन को लाने वाले थे, लेकिन कल जो नोटिफिकेशन आया, कल जो calendar यूपीएससी ने रिलीज़ किया, उसमें epfo का एग्ज़ाम को डिफर कर दिया गया है और डेट भी नहीं दी गई है। इसके कारण बहुत सारे स्टूडेंट्स लोग डिस्ट्रैक्टेड थे। तो मैं मैंने सोचा कि चलिए अब कुछ इस पे भी बातें हो जाएंगी और साथ ही साथ हम लोग करंट अफेयर सेशन भी रिज्यूम कर लेंगे। तो उस पर दो तीन बातें मैं बोलना चाहूँगा कि जैसे देखिए, यूपीएससी ने एक तो शेड्यूल रिलीज कर दिया है और उसमें epfo का एग्ज़ाम नहीं है, और epfo का एग्ज़ाम के बारे में बोला गया है कि 2021 के calendar जब आएंगे तब इसका डेट दिया जाएगा। तो आप लोगों को अभी इतना चिंता करने के बात नहीं है कि 2021 का calendar कब आएगा, क्योंकि यूपीएससी जब तक कोई एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवा लेता तब तक 2021 का calendar वो लोग नहीं निकालने वाले हैं, क्योंकि ये कॉमन सेंस की बात है। वो लोग अगर calendar निकालते हैं और फिर से अगर एग्ज़ाम फिर से डेफर करने की बात आती है तो ये जो सारा उनका मेहनत है 2021 का calendar, वो फिर से उनको रिवाइज करना पड़ेगा। तो जब तक वो कोई एक एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवा लेते हैं फिजिकली, क्योंकि मोस्टली एग्ज़ाम्स यूपीएससी के फिजिकल होते हैं, तब तक वो लोग calendar नहीं निकालेंगे। तब तक वो तो एक दो महीने तो मिनिमम मान के चलिए कि उसमें आपका डेट नहीं ही आने वाला है एक दो महीने तक। तो आपको अपने एग्ज़ाम्स पे फोकस करने हैं, आपको अपना प्रायोरिटी लेना है। तो सारे स्टूडेंट्स के लिए मैंने सोचा कि चलिए थोड़ा सा संक्षेप में डिस्कशन कर लेते हैं। और ये कोई नई बात नहीं है कि यूपीएससी इस एग्ज़ाम के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है, क्योंकि पिछली बार जब भी हम लोगों का भी एग्ज़ाम हुआ था तो एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन तो आ गया था, हम लोग फॉर्म भर चुके थे, लेकिन डेट कभी अनाउंस नहीं हुआ और अचानक से एडमिट कार्ड आता है और आपका एक महीने के अंदर एग्ज़ाम है। तो ऐसा ही होते चला आ रहा है, क्योंकि इसका एग्ज़ाम हमेशा रेगुलरली नहीं होता है, तो इसको प्रायोरिटी कम दी जाती है कि अच्छा इसका रेगुलरली एग्ज़ाम नहीं है तो अगर ये डिले भी होता है तो इसका कोई नेक्स्ट साइकिल नहीं है कि वो भी डिले हो जाएगा। तो इसलिए इस एग्ज़ाम को मतलब लो प्रायोरिटी बेसिस में रखते हैं। अब चलते हैं स्टूडेंट लोगों का क्वेश्चन आ रहा है कि हम एसएससी के स्टूडेंट है, हमारा एसएससी का एग्ज़ाम है, हमारा यूपीएससी के स्टूडेंट, हमारा सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम है, तो किसको प्रायोरिटी दिया जाए। तो देखिए, जो एसएससी के और जो यूपीएससी के हैं उनके लिए देख लीजिए, अगर आप एसएससी के स्टूडेंट हैं तो आपके जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, जैसे जो कि मैं सीजीएल का मेंस होने वाला है, उसमें मैथ्स पूछा जाएगा, इंग्लिश पूछा जाएगा और अगर आप ए ए ओ यानी ऑडिट का भी अगर आपको एग्ज़ाम देना है तो उसमें अकाउंट्स भी पूछा जाएगा और कंप्यूटर भी पूछा जाता है आगे सब्सिक्वेंटली। तो आपको तो ये सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं ही, और ये टोटल ऑलमोस्ट 55 क्वेश्चंस होते हैं, तो ये आपके 55 क्वेश्चंस तो एटलीस्ट कवर कर रहे हैं। तो आपको फोकस इस सेक्शन पे रखना चाहिए। और साथ ही साथ जो यूपीएससी पढ़ रहे हैं तो उनको ये पता होना चाहिए कि उनके में हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी और स्टैटिक साइंस आते हैं, वो सारे मिला के आपके 40 क्वेश्चंस तो हो जाते हैं। तो आपको इस सेक्शन पे फोकस रखना चाहिए। तो क्वेश्चन ये भी आता है कि देखिए इसमें यूपीएससी का सेक्शन ज़्यादा है, लेकिन लोगों का सिलेक्शन जो होता है वो यूपीएससी के लोगों का ज़्यादा सिलेक्शन होता है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि इसका जो एसएससी का पार्ट है वो बहुत इजी होता है। तो इसमें जैसे यूपीएससी वाले अपना पोर्शन तो अटेम्प्ट कर ही लेते हैं, साथ ही साथ एसएससी का भी जो 55 क्वेश्चन है उसमें से 50 और 60% ऑड वो अच्छे एक्यूरेसी के साथ इंग्लिश मैथ्स मैथ्स तो अटेम्प्ट कर ही लेते हैं अगर अकाउंट्स छोड़ दिया जाए तो। तो आपको क्या करना है कि आपको अपने एरिया में, अपने एरिया में आपको वो एक्सपर्टीज़ हासिल कर लेनी है। और उसके बाद जब अक्टूबर में दोनों का एग्ज़ाम हो रहा है, एसएससी भी अक्टूबर 14 को शायद है, वो हो जाएगा, और यूपीएससी का सिविल सर्विसेज भी अक्टूबर में है, तो वो दोनों हो जाएगा। तो दोनों सेक्शन के लोगों को अपने एग्ज़ाम में लग जाना है। एक क्वेश्चन और भी आ रही है कि वैकेंसी कैंसिल तो नहीं हो जाएगी, तो मैं ये बता दूं कि वैकेंसी कैंसिल नहीं होने वाली है कोई भी हालत में, क्योंकि ऑलरेडी बात चल रही है कि वैकेंसी जो डीआर कोटा यानी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा है उसमें बढ़ाई जाए। ऑलरेडी हमारा डिपार्टमेंट है जो ईओ एओ का स्ट्रेंथ है वो ऑलरेडी 30% के आसपास है, 3000 पोस्ट है जिसमें बस 1000 ईओ ईओ हैं। ऑलरेडी हम लोग बहुत ही कम स्टाफ के बेसिस पे काम कर रहे हैं, तो वैकेंसी कैंसिल करने का कोई क्वेश्चन आता ही नहीं है। हो सकता है कि आपका एक दो साल ये एग्जाम होने के एक दो साल बाद फिर से ईओ एओ का पोस्ट आए, उसके बारे में हम लोग कोई दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे कि हाँ ईओ एओ का नेक्स्ट एग्जाम या ये पीएफसी का नेक्स्ट एग्जाम कब हो सकता है। अब चलते हैं, ये दोनों तो आपने देख लिया कि एसएससी यूपीएससी का कब कब स्टूडेंट है तो क्या फोकस करना चाहिए। साथ ही साथ एक आपको मैं सजेशन दूंगा कि जो भी स्टूडेंट है करंट अफेयर्स, जो करंट अफेयर्स 5 क्वेश्चन आए थे उसके अलावा भी जो पॉलिटी, इकोनॉमी और साइंस के पार्ट हो सकते हैं और साथ ही साथ इंटरनेशनल रिलेशन के भी पार्ट हो सकते हैं, उसको आपको करंट अफेयर्स तो आपको डेली करना है। करंट अफेयर्स डेली क्यों करना है? क्योंकि करंट अफेयर्स एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपके लेवल को बढ़ाता है। यानी कि अगर आपका नॉलेज का लेवल 1 है तो अगर आप करंट अफेयर्स रेगुलरली करेंगे तो आपकी नॉलेज मतलब होलिस्टिकली सारे टॉपिक्स में बढ़ेगी, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा और साथ ही साथ एक रेगुलर डिसिप्लिन प्रोवाइड करेगा। और डिसिप्लिन इस एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप रेगुलरली करंट अफेयर्स कर कर रहे हैं, हो सकता है वो आपके टॉपिक का या फिर टाइम शेड्यूल का ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स ही हो, लेकिन ये ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स आपके डिफरेंट सेक्शंस को इम्पैक्ट करेंगे। वो आपका डिसिप्लिन प्रोवाइड करेगा कि जहां आप दो घंटे ये रेगुलरली पढ़ रहे थे वो आप तीन से चार घंटे ईजिली आप देना शुरू कर देंगे और वो भी रेगुलरली देना शुरू कर देंगे। इसलिए आप, मैं हमेशा बोलता हूँ कि जहाँ से भी आप जहाँ से भी करंट अफेयर्स पढ़ना है आपको वो रेगुलरली पढ़ते रहना है। अब आखिरी सवाल आता है कि जो लोग इस एग्ज़ाम को ही अटेम्प्ट करने वाले हैं, यानी जिनका पूरा फोकस इस एग्ज़ाम पे ही था, तो उनको हताश होने की ज़रूरत नहीं है। वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड लग रहे हैं कि हमारी सारी मेहनत चली गई, उनके लिए ये बेस्ट है। उनके लिए मैं बता दूं कि ये अपॉर्चुनिटी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। क्यों? क्योंकि देखिए अभी तो एसएससी वाले अपने एसएससी के एग्ज़ाम पे लग जाएंगे, यूपीएससी वाले यूपीएससी के एग्ज़ाम पे लग जाएंगे, और जब इनका एग्ज़ाम होगा और जब तक इनकी आंखें खुलेगी तब तक आप जो होंगे, आप जो होंगे एक लेवल बहुत ही ज़्यादा ऊपर लेवल आपका हो चुका होगा। इस एग्ज़ाम में आप सारे टॉपिक ऑलमोस्ट कवर कर चुके होंगे और आपका first revision second revision phase चलता होगा, चल रहा होगा, और साथ ही साथ आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे होंगे, तब जाके ये लोग एसएससी यूपीएससी के स्टूडेंट इसका सिलेबस कवर करने का सोचेंगे। तो इसमें सबसे बेस्ट एडवांटेज आपका ही है, तो आपको हताश या डिप्रेस होने का नहीं ज़रूरत है, आपको इसको एज ए अपॉर्चुनिटी लेके मान के चलना है। और आपको जो आपने कहानी सुनी है ना, खर खरहे और खरगोश और कछुए की, कि कछुआ जो है हमेशा वो चलते रहता है। अगर यूपीएससी एस्पिरेंट अगर खरगोश है तो वो आपके सो रहे हैं, एसएससी एस्पिरेंट जो अगर खरगोश हैं तो वो आपके अभी मान लीजिए तीन चार महीने ये लोग सोएंगे, ये लोग पूरा टॉपिक नहीं कवर करेंगे। आपके पास जो है स्पीड, आप जो कछुए की तरह अपना चाल मेंटेन रखिए, अपना पढ़ाई मेंटेन रखिए, और आप एक ऐसे लेवल पे पहुंच जाएंगे कि ये तीन चार महीने बाद आपको वो कैच कभी कर ही नहीं पाएंगे, पॉसिबल ही नहीं है, आपका सिलेक्शन ऑलमोस्ट फिक्स्ड हो जाएगा। तो चलिए ये सारी तो मोटिवेशन की बातें हो गई, अब चलते हैं हम लोग करंट अफेयर्स की ओर। करंट अफेयर्स सेक्शन में पहले सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम लोग रिवीजन सेक्शन से। रिवीजन सेक्शन में हमने चार क्वेश्चंस दिए थे, तो उसको एक एक करके सॉल्व कर लेते हैं। Which of the following is not a reason for Moody's rating downgrade of India, तो इसको सबसे ज़्यादा लोगों ने गलत किया है। यहाँ पे जो जो गलत स्टेटमेंट है वो है स्टेटमेंट बी। क्यों? The relative low economic growth over a short period के कारण रेटिंग नहीं कम की जाती है। Relative low economic growth over a sustained सस्टेन पीरियड के लिए अगर लो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तभी जाके आपकी रेटिंग खराब होगी। ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा इकोनॉमिक अगर ग्रोथ स्लो डाउन हो गया एक साल के लिए या चार पाँच महीने के लिए तो उसका रेटिंग ही खराब कर दें। Weak economic economic reforms since 2017, ये भी बहुत सही बात है, क्योंकि इनका जो ये लोग रेटिंग दे रहे हैं वो सब्सिक्वेंटली और क्यूमुलेटिव है, हमेशा से रेटिंग देते आ रहे हैं और 2017 से अभी तक का जो है उनका इकोनॉमिक रिफॉर्म की बातें हो रही है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, इसलिए भी एक वन ऑफ द रीज़न है। और अलग दूसरे रीजंस क्या क्या थे, a significant deterioration in financial position of central and state, यानी जो लाइबिलिटीज़ है, पब्लिक डेप्ट की बात हुई, उनका रेवेन्यू का बात हुआ, ये सारी चीज़ें में थोड़ा सा गिरावट आई है, तो ये भी एक स्टेटमेंट सही है। Rising stress in Indian financial sector, banking sector देख ली देख लीजिए, उसके एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट बढ़ रही है, सारे फैक्टर्स लेकर के ही हमारी रेटिंग कम हुई है, तो इसका सही स्टेटमेंट बी हो गया। दूसरे स्टेटमेंट में क्या था कि डब्ल्यू एच ओ से पुल आउट कर रही है यूएसए, तो यूएसए सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूटर थी, सबसे बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर थी, तो अब सेकेंड मोस्ट कंट्रीब्यूटर कौन हो गया है, तो इसमें आपका second most contributor Gates Foundation हो गया। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डब्ल्यू एच ओ का बिगेस्ट फंडर हो गया है। इसमें सीक्वेंस यही है कि इसके बाद आपका यूके आता है, उसके बाद गावी आती है। गावी क्या है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन, वो हम लोग नीचे अभी देखेंगे, तो इसको अभी के लिए स्किप करते हैं। उसके बाद जर्मनी है। आपको थोड़ा सा सीक्वेंस भी पता होना चाहिए ताकि अगर सीक्वेंस वाला क्वेश्चन आ जाता है तो आप उसको भी इजीली अटेम्प्ट कर सके। जो चाइना डैम बना रहा है तो वो कौन सी नदी पे बना रहा है, तो वो झेलम है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है इसका। और जो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स जो रिपोर्ट आती है उसके बारे में कौन सा गलत स्टेटमेंट है, तो इसमें गलत स्टेटमेंट क्या है कि डेवलप्ड कंट्रीज के बारे में ये स्टेटमेंट नहीं दिया गया है, ये आपका डेवलपिंग कंट्रीज के बारे में स्टेटमेंट दिया गया है कि उनका कितना ज़्यादा लॉस होने वाला है, क्योंकि डेवलप्ड नेशन का इतना ज़्यादा ग्रोथ होता नहीं है, इतना ग्रोथ रेट होता नहीं है उनका कि उनके में आठ परसेंट का आउटपुट लॉस या आठ परसेंट या दस परसेंट का परसेंटेज वाइज उतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं होता है। लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज क्योंकि ज़्यादा वर्नरेबल होते हैं तो उन पे इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ता है। तो क्वेश्चंस हो गए और वैल्यू एडिशन भी हो गया, तो अब चलते हैं हम लोग आ, 4 जून के न्यूज़ के तरफ। तो न्यूज़ में क्या आया है कि जो हमारा जो आत्मनिर्भर अभियान है, जो आत्मनिर्भर होने का एजेंडा है, उसमें बात की जा रही है कि जो इंपोर्ट्स हैं कुछ कुछ सेक्टर में, कुछ कुछ जो कमोडिटीज़ है उसका कट करना है। तो कौन कौन से कमोडिटीज़ है, कौन कौन से सेक्टर्स हैं, तो textile, jewellery, mobile, gem, pharmaceuticals, garments, electronics and machineries, ये सारे सेक्टर में पुश है कि हाँ हमें इस सेक्टर्स का इंपोर्ट्स कट करना है। तो एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं कि government of India has recently change the set targets in order to become self reliant in which sectors, तो footwear, furniture and air conditioner. इसमें डिसाइड किया है गवर्नमेंट को ने कि हमें सेल्फ रिलायंट बनना है, यानी इसमें हम ये सेक्टर्स में हम किसी भी इंपोर्ट पे डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। तो इसका all of the above answer है। और ये क्वेश्चन टू हमने इकोनॉमिक सर्वे से बनाया है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि कौन से कमोडिटीज़ है जो लार्जेस्ट शेयर है उसका इंडियन एक्सपोर्ट या इंडियन इंपोर्ट्स में। तो इंडियन एक्सपोर्ट में से, से हमने क्वेश्चन बनाया है। तो, अ, इंडियन एक्सपोर्ट में सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट शेयर आपका पेट्रोलियम प्रोडक्ट का है, उसके बाद आपका प्रीसियस स्टोन का है, उसके बाद आपके ड्रग्स का है और उसके बाद आपके आते हैं gold and other precious metal. तो ये मैंने सीक्वेंस में दे दिया है, साथ ही साथ एक्सपोर्ट का हमने दे दिया है, आप इंपोर्ट का पता करके कमेंट करें, क्योंकि ये सारे आपके बहुत ही ज़्यादा हिट क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस बनाना बहुत ही आसान है और ये क्वेश्चंस आते हैं। अब चलते हैं industrial relation and labour laws में। तो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे की बात की गई है, यानी लेबर फॉर लेबर फोर्स का कैरेक्टराइजेशन के बारे में बात की गई है। तो ये, अ, पीरियोडिकल लेबर, अ, फोर्स सर्वे कौन निकालता है, तो एनएसओ निकालता है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ये टू फोल्ड ऑब्जेक्टिव है, to estimate the key employment and unemployment indicators, employment और अनएम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर्स का पता लगाना, और साथ ही साथ to estimate employment and unemployment indicators in both usual status and CWS in both rural and urban areas. तो इसके फुल फॉर्म्स देख लेते हैं कि कौन-कौन से, अ, जो टर्म्स दिया गया है। सीडब्ल्यूएस यानी करंट वीकली स्टेटस, इसका, अ, क्या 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 मीनिंग है, क्योंकि इकोनॉमी में हम देखते हैं कि ज़्यादातर कीवर्ड्स या फिर ऐसे जो टॉपिक्स आते हैं उसमें ज़्यादातर कीवर्ड्स पे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या होता है, वर्क पॉपुलेशन रेशियो क्या होता है, और साथ ही साथ अनएम्प्लॉयमेंट रेट किसको बोलते हैं, इसमें कमेंट करके बताइए कि कौन सा आंसर सही है। तो लेबर फोर्स, अ, इसमें हमें सेलेक्ट करना है इनकरेक्ट वन। तो labour force participation rate is a rate defined by percentage of people person in labour force, तो ये आपका स्टेटमेंट सही है। Ratio in, ratio is defined as the percentage of employed person in the population, तो वर्क पॉपुलेशन रेशियो का भी आंसर सही है और अनएम्प्लॉयमेंट रेट का भी यहाँ पे आंसर सही है। तो यहाँ answer all of the above हो गया। यहाँ पे एक स्लाइट मिस्टेक था, इसमें करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है जो कि मैं करेक्ट कर दूंगा जब मैं इस पीडीएफ को सर्कुलेट करूंगा। अगले न्यूज में हम देख रहे हैं कि स्वदेश डाटाबेस का जो है डाटाबेस फॉर एम्प्लॉयमेंट सपोर्ट के बारे में बात की गई है। तो स्वदेश क्या है, जैसा नाम सजेस्ट करता है, एक जो कौन कौन से मिनिस्ट्री का है ये इनिशिएटिव, ये सारा हम क्वेश्चन करके देख लेते हैं। और साथ ही साथ ये क्या है, to conduct a skill mapping, skill mapping के बारे में बात की गई है। जो रिटर्न हो रहे हैं बाहर से लोग, वंदे भारत मिशन में जो बाहर के लोगों को लाया जा रहा है उसका स्किल मैपिंग करेंगे। तो स्किल मैपिंग के बारे में हमने देख रखा है कि दो स्टेट्स ने इनिशिएटिव ले रखे हैं, एक तो हमारा यूपी है और एक हमारा एमपी है। तो आपको कमेंट करके बताने हैं कि उन दोनों के इनिशिएटिव को क्या-क्या नाम दिया गया है, क्योंकि ये मैंने डिस्कस कर रखा है और जो जो रिवीजन कर रहे हैं उनको पता होगा ये बात। अब चलते स्वदेश के बारे में हमें देखना है क्या इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो ये आपका it is a joint initiative of ministry of skill development, हाँ, entrepreneurship, civil aviation and external affairs, तो बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट पूरा सही है। Swadesh aims to create a database of qualified citizen based on skill sets, तो ये सही है। और experience to tap in and fulfil the demand of Indian companies only, यहाँ पे इंडियन कंपनीज ओनली गलत स्टेटमेंट है, ऐसा नहीं है कि डिमांड सिर्फ इंडियन कंपनीज का, इंडियन प्लस फॉरेन कंपनीज का डिमांड फुलफिल किया जाएगा, ठीक है। सप्लाई इंडियन होगा लेकिन डिमांड आपका इंडियन प्लस फॉरेन हो सकता है, तो ये आपका स्टेटमेंट गलत हो गया, तो ये आपका आंसर हो गया। अब और इसमें क्या होगा, स्वदेश स्किल कार्ड जो है एक ऑनलाइन आपको भरना पड़ेगा और उससे हम लोग डेटा कलेक्ट करेंगे और बाद में एनालाइज करेंगे। अगले न्यूज़ में चलते हैं तो ministry of housing urban and urban development and ministry of HRD ने मिलके एक इंटर्नशिप प्रोग्राम लॉन्च किया है। कौन सा प्रोग्राम है, उसको ट्यूलिप बोल रहे हैं। तो ये क्या है, एक इंटर्नशिप प्रोग्राम है और किसके लिए है, फ्रेश इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के लिए। उनको अर्बन लोकल बॉडीज और स्मार्ट सिटीज इन इंडिया में काम करने का मौका दिया जाएगा और ये एक साल के लिए इंटर्नशिप होगा। इसमें क्या-क्या फोकस एरिया है, तो financing, urban planning, environmental planning, sanitation, infrastructure और एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग पे फोकस होगा। और ये क्या है कि जो अर्बन लोकल बॉडीज जो, अ, जिसपे वर्क, अ, मतलब वर्कफोर्स की कमी है, लोग कम हैं और साथ ही साथ स्किल की भी कमी है, तो एक टाइप से जो इंटर्नशिप जो स्टूडेंट है उनको भी नौकरी मिलेगी, इंटर्नशिप मिलेगी, उनको वर्क करने का वर्क एक्सपीरियंस मिलेगा और जो अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं उनको भी एक टाइप से highly skilled and very enthusiastic workforce मिलेगा। तो एक टाइप से दोनों का ही फायदा है, इसलिए इसको लॉन्च किया गया है। अब चलते हैं अगले न्यूज़ पे। तो अगले न्यूज़ में प्रधानमंत्री ने एड्रेस किया है वर्चुअल ग्लोबल वैक्सीन समिट 2020। यही आपका, इसी को बोला जाता है जी ए वी आई गावी, ठीक है, जो हमने ऊपर देखा था। उसमें क्या बोला है उन्होंने, बोला है कि हमने 6 न्यू वैक्सीन ऐड किया है हमारे नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में। तो आपके यहाँ पे कीवर्ड्स क्या-क्या हो गए, ग्लोबल वैक्सीन समिट के बारे में आपको पता होना चाहिए और साथ ही साथ आपके नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम क्या है वो भी पता होना चाहिए। ये दोनों टॉपिक्स देखने से पहले हम लोग एक और न्यूज़ देख लेते हैं, जो कि ये है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में बात हुई है कि वो इस बार twin unique twin summit hold करने वाला है। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है और इस पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं यूपीएससी में। तो आपको इसको एज ए वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ की तरह ट्रीट करके इसको बहुत अच्छे से पढ़ना है। तो इसका क्या थीम क्या होगा, तो ग्रेट रीसेट, और कहाँ होगा ये, डेवोस में होगा। और इसको एक यूनिक क्या नाम दिया गया है, यूनिक, यूनिक ट्विन समिट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और साथ ही साथ वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में एक छोटा मोटा जानकारी ले लेते हैं। तो कब बना था ये, 1971 में बना था। पहले इसको यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम भी बोला जाता था। इसका मोटो क्या है, तो committed to improving the state of the world. और इस पे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस क्या आते हैं कि इसके रिपोर्ट्स पे क्वेश्चन आते हैं। तो हमने बहुत सारे ग्लोबल से स्टार्ट होने वाले डब्ल्यू ई एफ के, अ, रिपोर्ट्स देख रखे हैं और साथ ही साथ और भी दूसरे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स देख रखे हैं। उसमें हम लोग एक दो रिपोर्ट्स रिवाइज करवा दे रहे हैं, बाकी आप लोग रिमोट रिपोर्ट जो आपके आउट ऑफ आउट मतलब तुरंत जो आपके जुबान पे है वो कमेंट करके बताइए। Global social mobility and global risk report दो हमने बता दिए, बाकी आप कमेंट करके बताइए। तब तक हम लोग देखते हैं कि गावी क्या है। तो Gavi is a vaccine alliance. The Gavi alliance was set up in 2000 and ये किस किस के बीच में पार्टनरशिप है, UNICEF, W H O, Melinda Gates Foundation, World Bank, research agencies. तो ये बहुत सारे एजेंसीज जो मिल के हैं उन, उन्होंने ये एक टाइप से फॉर्म बनाया है, एक अलायंस बनाया है। और ये कब सेटअप हुआ था, 2000 में। इसका मेन एम क्या है, तो bring strength primary in primary health care system. आपके प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम में स्ट्रेंथ लाना इसका मेन एम है। In 2014 India became a donor country from recipient. पहले इंडिया रिसीव करता था इससे डोनेशन, अब 2014 से क्योंकि इंडिया का फाइनेंशियल पोजीशन सुधरा है तो इंडिया अब डोनेट करता है इसमें। और अभी तक इंडिया ने 12 USD million USD donate कर रखी है। तो इसका सारा स्टेटमेंट ही सही है, तो इसमें ऑल ऑफ द अबव हो गया। मार्पोल डिक्लेरेशन एक हमारा कॉमन न्यूज में आ रहा था, तो ये किस चीज़ से रिलेटेड है कमेंट करके बताइए। तब तक हम लोग नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम देख लेते हैं। तो उसमें क्या है, उसमें हमने पहले देखा कि पहले इंद्रधनुष मिशन था, उसको कन्वर्ट करके हमें यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम ले आया है, जिसमें हम लोग उसमें इंद्रधनुष, क्योंकि उसमें सात वैक्सीन थे, उसको इम्प्रूव करके उसमें बारह तेरह वैक्सीन इंक्लूड कर दिया गया है। और कौन कौन से डिजीज़ के बारे में इंक्लूड किया गया है वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। तब तक ये क्वेश्चन आप कमेंट करके बताइए जिनको पता है। तब मार्पोल डिक्लेरेशन का जो जिन्होंने सही आंसर दिया है बहुत सही बात है। ये आपका पोल्यूशन फ्रॉम शिप्स जो होते हैं, जो पानी में चलने वाले शिप्स हैं, उससे जो पोल्यूशन हो रहा है उससे रिलेटेड आपका है, ठीक है। इसका आप कमेंट करिए, तब तक हम लोग यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बात देख लेते हैं कि कौन सी वैक्सीन है जो अभी भी नेशनल लेवल पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। तो जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में जो पहले से वैक्सीन्स थे वो आपके बीसीजी, बीसीजी जो हमने पहले भी देख रखा है कि टीबी के लिए होता है, और टीबी किस वायरस के बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के कारण, किस पैथोजन के कारण होता है, तो बैक्टीरिया के कारण। क्योंकि ये तीनों चीज़ें अभी डिजीज़ का सीजन चल रहा है तो ये तीनों चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपीवी आपका पोलियो डिजीज़ के कारण होता है, उसका फुल फॉर्म भी हमने लिख रखा है, और वायरस पैथोजन के कारण होता है। पेंटावैलेंट वैक्सीन बोला जाता है क्योंकि इसमें पेंटा का मतलब होता है पांच, तो इसमें पांच वैक्सीन होते हैं एक साथ। तो एक डिप्थीरिया के का होता है, टेटनस का होता है, और ये दोनों बैक्टीरिया के कारण होते हैं। और फिर आपका पर्ट्यूसिस और हेमोफिलस इन्फ्लुएंजा बी और साथ ही साथ हेपेटाइटिस बी। यहाँ पे आप ध्यान देने वाली बात है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे हेपेटाइटिस बी है जो वायरस से होने वाला है, बाकी सारे ये पांच में से चार है जो हैं वो आपके बैक्टीरिया से होने वाले डिजीज हैं। और साथ ही साथ इसका एक और वेरिएंट डीपीटी बोला जाता है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ तीन होते हैं, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टेटनस, ठीक है। तो ये आपका हो गए पुराने जो वैक्सीन्स थे वो। अब नए जो इंट्रोड्यूस हुए, जो प्रधानमंत्री जी ने हमारे बात की, तो उसमें कौन-कौन से आते हैं, तो उसमें एक मिसल्स रुबेला बोला जाता है। तो मिसल्स और रुबेला एक ही टाइप के डिजीज हैं, रुबेला को जर्मन मिसल्स भी बोला जाता है, और ये दोनों वायरस से होते हैं। और आईपीवी यानी पोलियो का एक डिफरेंट वैरायटी है, जो हम लोग जब पढ़ेंगे कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ वैक्सीन्स कि किसमें जो है लाइव पैथोजन दिया जाता है वीकेंड, किसमें है जो एकदम से डेड पैथोजन दिया जाता है, तो वो उसमें आपको ज़्यादा क्लियरिटी आएगी। तो ये भी आपका डिजीज़ तो पता ही है। इसमें रोटा वायरस जो है अभी हाल फिलहाल में इसको इसकी बात चल रही है कि rota virus and pneumococcal conjugate को की बात चल रही है कि इसको थ्रू आउट कंट्री 2020 में एक्सपेंड कर देना है। तो ये इस पे आपको ध्यान देना है, इसका जो पुश है इन दोनों वैक्सीन का थ्रू आउट कंट्री में एक्सपेंड करना है। अभी तक ये जो वैक्सीन हैं वो लिमिटेड अमाउंट में इंट्रोड्यूस हुए हैं, यानी बहुत ही कुछ कुछ स्टेट्स या कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में इम्प्लीमेंट हुए हैं। तो ये रोटा वायरस क्या है? रोटा वायरस डायरिया होता है इससे डिजीज़, और ये किसके कारण होता है? ये भी आपका वायरस के कारण होता है। यहाँ ध्यान दीजिए कि ज़्यादा जो नए वैक्सीन इंक्लूड हुए हैं वो वायरस से फाइट होने वाले डिजीज़ से हुए हैं, और जो पुराने थे वो सारे बहुत सारे बैक्टीरिया से। इसमें एग्जाम्पशन कौन है? तो न्यूमोनिकल कंजुगेट, ये आपका बैक्टीरिया से। एक क्वेश्चन और आता है कि टेटनस और एडल्ट डिप्थीरिया है, कौन सा वैक्सीन है जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में जो एडल्ट लोगों को दिया जाता है इंस्टेड ऑफ बच्चे लोगों को? तो ये दिया जाता है आपको टीडी वैक्सीन बोला जाता है। क्यों? क्योंकि जो टेटनस और डिप्थीरिया का जो वैक्सीन होता है उसकी जो बोला जा सकता है कि उसका जो लिमिट है या फिर जो उसका कैपेबिलिटी है, जो उसका इफेक्ट है, वो जैसे जैसे लोग बड़े होते हैं वो कम होते जाता है। तो उसके लिए ये बड़े लोगों को भी दिया जाता है, और साथ ही साथ प्रेग्नेंट वुमेन्स को भी आपको टेटनस का इन्फेक्शन, क्योंकि प्रेगनेंसी में टेटनस होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो उसके लिए टेटनस का भी वैक्सीन दिया जाता है। और ये जापानीज इंसेफेलाइटिस सारे जगह नहीं लॉन्च हुआ है, ये एंडेमिक एरियाज में लॉन्च हुआ है, यानी जहाँ पे ये ज़्यादा डिजीज़ प्रेवलेंट है और जहाँ पे बार बार आ जाता है, क्योंकि ये वेक्टर डिजीज़ है, यानी वेक्टर के थ्रू ये फैलता है, तो ये आपका वायरस के कारण होता है और ये भी आपका छोटे एरिया में लॉन्च हुआ है। तो ये इसमें कौन कौन से जो थ्रू आउट नेशन नहीं है, तो अभी के लिए तो ऑल ऑफ the above है, लेकिन जब ये एक्सपेंड हो जाएगा तो आपका सिर्फ और सिर्फ जापानीज इंसेफेलाइटिस रहेगा। तो इसको आपको न्यूज़ से ध्यान देते रहना है और अकॉर्डिंगली आपको टिक लगाना है। अब चलते हैं हम लोग सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड न्यूज़ में। तो सोशल सिक्योरिटीज़ में जैसे चिल्ड्रन जो वल्नरेबल सेक्शन में आते हैं उसके बारे में ऑब्जर्व, ऑब्जर्व किया गया है। क्या ऑब्जर्व किया गया है? तो international day of innocent children victim of aggression day मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है? 4 जून को। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि जो लेबनान वार थी उसमें बहुत जो चिल्ड्रन का विक्टिम थे उससे रिलेटेड ये है। इसका क्या पर्पस है? To acknowledge the pain and suffering by children throughout the world who are victims of physical, mental and emotional abuse. और किस चीज़ से रिलेटेड? तो वॉर्स के कारण जो ये सफरिंग होती है उनको बच्चों को, उससे रिलेटेड है। और ये कन्वेंशन माना जाता है कि one of the most rapidly and widely ratified international human rights treaty in the world. ठीक है, तो जब भी कोई भी वल्नरेबल सेक्शन की बात आ जाती है, उनके राइट्स की बात आ जाती है, तो आपका सोशल सिक्योरिटी का पार्ट हो गया, तो उसको आपको अच्छे से देखना है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया गया आपको जून फाइव को। उसका थीम क्या रहा? तो सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी। और ये कहाँ मनाया गया? ये कोलंबिया में। इससे पहले इंडिया में 2018 में मनाया गया था, तो उसका क्या थीम रहा था? प्लास्टिक पॉल्यूशन। और उसके बाद चाइना में 2019 में मनाया गया था, उसका क्या थीम था? Air pollution. तो सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं। रिक्वेस्ट यही रहेगी कि आप लोग ज़्यादा हताश ना हो यूपीएससी को न्यूज़ लेकर, आप लोग बने रहें हमारे साथ, करंट अफेयर्स देखते रहें और साथ ही साथ जो आपके जो मेन सेक्शन है उस पर आप फोकस करते रहें। अगर आप एसएससी का PREPARATION कर रहे हैं तो इस पर फोकस करते रहें। और हम लोगों का इतना ज़्यादा वर्कलोड होता नहीं है, हम लोग डेली ऐसा नहीं है कि पाँच छः घंटे का वीडियो डाल दिए तो दिन भर आप इसी में बिजी रहेंगे। हम लोग इवन नोट्स भी कंपाइल करके पीडीएफ फॉर्म में भेजना शुरू कर दिए हैं। तो आप लोग लेक्चर्स देखते रहें, नोट्स में वहीं जॉटिंग करते रहे, उसका प्रिंट आउट निकलवा ले और प्रिंट आउट पे वहीं पे ऐड करते रहें, पॉइंट्स बनाते रहें, अंडरलाइन करते रहें। हालांकि सबसे बेस्ट अप्रोच होगा आपको खुद अपने वर्ड्स में नोट्स बनाना, क्योंकि अपने वर्ड्स में जो लिखा रहेगा वो आपको ज़्यादा समझ में आएगा ये जब रिवीजन करेंगे, और ज़्यादा वो लॉन्ग टाइम तक रहेगा, क्योंकि एग्ज़ाम भी लॉन्ग टाइम होने वाला है। कब एग्ज़ाम होगा आपको एक साल बाद अगर आप अभी पढ़ लिए और बाद में भूल गए, या फिर बाद में आपको फिर से वीडियो देखना पड़ रहा है, फिर से पूरा चैप्टर पढ़ना पड़ रहा है, तो वो वेस्ट हो जाएगा। अगर आप नोट्स नहीं बनाएंगे तो आपको पूरा फिर से वीडियो देखना पड़ेगा। अगर आप नोट्स बना लिए तो आपको एक पेज पढ़ना पड़ेगा, जो कि आपका एक मिनट दो मिनट का काम रहेगा। तो आप समझ सकते हैं कि कितना आपका वर्क रैशनलाइज हो जाता है नोट्स बनाने से। और क्योंकि एग्जाम बहुत दिन बाद है तो आप समझ लीजिए कि अगर आप नोट्स नहीं बनाएंगे तो उस समय आपका एक साल बाद वही हालत रहेगा कि जो सब पढ़ा था सब कुछ भूल चुके हैं आप। तो नोट्स बनाते रहिए। जिन लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है कि हाँ हम लोग सॉफ्ट कॉपी से भी नहीं बना पा रहे हैं, तो हम लोग ट्राई करेंगे कि चलिए आप लोग अगर वो भी नहीं कर पा रहे हैं तो बहुत सारे लोग अगर रिक्वेस्ट देंगे तो हम लोग किसी जो ऑनलाइन प्रिंट करके नोट्स अवेलेबल करवाते हैं तो उन लोगों से कांटेक्ट करके बोलेंगे, अपना पीडीएफ दे देंगे, बोलेंगे कि ये प्रिंट करके स्टूडेंट लोगों को आप प्रोवाइड करवा दीजिए, तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। We are here to help in every aspect. जो भी प्रॉब्लम हो रहा है आप लोगों को डिप्रेस नहीं होना है। आप लोगों टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं कि हाँ मुझे ये सर बहुत डिप्रेशन लग रहा है, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन लग रहा है, तो we will try to help you in any way possible. तो ठीक है, लगन से लगे रहिए और करंट अफेयर्स मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको छोड़िए मत, इसको करते रहिए साथ ही साथ। तो चलिए मिलते हैं फिर से नेक्स्ट फिफ्थ जून के करंट अफेयर्स सेशन में in daily current affairs session.